हेलो फ्रैंड्स वेलकम टू अज्जु नमो कीचन मैं नमो आज में राजमा की रेशिपी आपके साथ सेयर करने वालि हूँ तो राजमा की रेशिपी बनाने के लिए मैंने क्या क्या इंड्रीडेंस लिया है वह मैं आपको बता देती हूं डो सव ग्राम राज्मा लिए है मैंने इसे 5-6 घंटे तक सोक करके रख लिया है इसमें डालेंगे हम 5 तमाटर धनिया पत्ती लिया है मैंने बारीक कटे हुए 3 प्याज लिया है मैंने तो चलिए आज हम हमारी राज्मा की रसीपी स्टाट करते हैं सबसे पहले ये राजमा को मैंने 4-5 घंटे के लिए सोक कर लिया था इसे हलका सा 5 मिनट के लिए प्रेसर कूप में बॉयल कर लेते हैं पानी बॉयल करने के लिए मैंने रख दिया था इसमें ये राजमा को डाल देते हैं बोईल करने की प्रोसेस जल्दी करने के लिए हम इसमें हाट टेबली स्पून नमक डाल देंगे, अब हम इसे ढखके 15 मिन के लिए छोड़ देते हैं, तो ये बहुत अच्छी तरह से बोईल हो जाएगा, तब तक हम टमेटो को काटके इनके प्यूरे बना लेते हैं, मैंने ट टमेटो प्यूरे हमारा तैयार है, तमेटो प्यूरे तैयार है हमारा, जब तक राजमा गॉल हो रहा है, तो अब हम आप转ाला तैयार कर लेते हैं, उसके लिए holy लेए कंड़ा हम चरूर से गरम हो गया है, हम इसमें 2 टेबल स्कून जीरा टाल देते हैं, तीन से चार तेज पत्ता डाल देते हैं बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल लेते हैं अब इसे अच्छी तरह से ब्राउन कर लेते हैं अभी ये ब्राउन हो गया है तो इसमें डाल लेते हैं टू टेवल स्पून धनिया पौडर तू टेवल स्पून लाल मिर्च पौडर हल्द जो टमेटो प्यूरे हमने ग्रैंड किया था उसे भी डाल लेते हैं इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं अब इसे ढखके पांच मियट के लिए छोड़ देते हैं अब हम अपने राजमा को देख लेते हैं इसे चेक कर लेते हैं देख सकते हैं हमारा राजमा बूत आज मitट हो गए हैं ā Can क्वस्ष्बू आ रही है कितना अच्छा मसाला हमारा हो गया है कि बहुत आची तरह से राजमा का $ मसाला तैयार है अब इसमें राजमा को add कर लेते हैं है इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं अब इसमें हम 3 से 4 टेवल स्पून डाल देते हैं लेमन जूस नमक डाल देते हैं श्वादा नुसार ध्यान रखें नमक बहुत ही थोड़ा डालना है आपको श्वाद के अनुसार क्यूंकि हमने इसमें राजमा को बॉइल करते समय भ छोड़ देते हैं पांच मेट वाद हमारा राजमा तैयार हो जाएगा पांच मेट हो गए हैं अब हम अपने राजमा को देख लेते हैं वाओ देख सकते हैं आप क्या खुश्वारी राजमा से बहुत अच्छी तरह से बन गया है अब हम इसमें धनिया की पत्तियां डाल द आप घर पर जरूर प्राइब करें अगर आपको मेरे राजमा की रेसिपी पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें